Dosto ish video mein मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Pdf file को chrome browser में kaise खोलें। अगर आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में कोई Pdf है और उसको आप ओपन कर रहे हैं, वो ठीक से ओपन नहीं हो रहा है या कुछ एरर बता रहा है, तो कैसे आप उसको google chrome में ओपन कर सकते हैं, यही इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा ये जो Pdf file है ए वन करके, इसका जो फॉर्मेट है वो अलग है और इसके जो सेटिंग है वो एडोब का है, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है एडोब एक्रोबैट डॉक्यूमेंट। यानी कि जैसे मैं यहाँ इसको ओपन करूँगा तो आप देख सकते हैं ये एडोब एक्रोबैट में ओपन हो रहा है, ये browser में ओपन हो रहा है, लेकिन इसका जो सेटिंग है वो एडोब एक्रोबैट है। लेकिन मैं चाहता हूं कि इसको मैं google chrome में ओपन करूं, क्योंकि google chrome में Pdf बहुत ही ईजिली ओपन हो जाता है, उसमें सेटिंग भी बहुत ही सिंपल होता है और प्रिंट करने में भी बहुत आसानी होती है। तो इसको google chrome में ओपन करने के लिए क्या करना है, आपको अपने Pdf को यहाँ से ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और आपको अपने google chrome browser पर लाकर इसको छोड़ देना है। तो जैसे आप इस पर लाकर छोड़ेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका ये Pdf का नाम आ जाएगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए, फिर आपका ये Pdf आपके google chrome browser में ओपन हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं। इसका एक और तरीका है, आप क्या कीजिए, पहले अपने google chrome browser को ओपन कर लीजिए, इसके बाद इसको मिनिमाइज़ कीजिए। अब आप यहाँ से अपने Pdf को ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए और ये जो सर्च बार है chrome browser में, इस पर लाकर Pdf को छोड़ दीजिए। अब यहाँ पर आपको एंटर बटन दबा देना है, फिर आपका ये Pdf file आपके chrome browser में ओपन हो जाएगा। अब देखिए इसकी जो सेटिंग है वो कितनी सिंपल है, इसका जो इंटरफेस है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ पर आप आसानी से जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ देखिए प्रिंट का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, काफ़ी ईजी होता है इसमें प्रिंट करना। तो आप इस प्रकार से google chrome में ओपन कर सकते हैं। अगर आप मान लीजिए बार बार ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मैं जैसे ही Pdf पर क्लिक करूं तो वो डायरेक्ट chrome browser में ओपन हो जाए, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसका सेटिंग चेंज करना होगा। तो आपको क्या करना है, अपने Pdf पर एक बार क्लिक करना है, जहां पर भी आपका Pdf है उसको एक बार ऐसे क्लिक कर लीजिए, फिर माउस का राइट बटन दबाइए, फिर यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्रॉपर्टीज़ का, आपको यहाँ प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक कर देना है। प्रॉपर्टीज़ में आने के बाद यहाँ पर आपको जनरल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जनरल वाले ऑप्शन में यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा ओपन विथ। तो अभी देखिए यहाँ पर एडोब एक्रोबैट सेलेक्ट है, यानी कि जब भी मैं अपने Pdf को ओपन करूंगा तो वो एडोब एक्रोबैट में ओपन होगा। तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा चेंज का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे ऐप्स मिल जाएंगे, जैसे कि Firefox, Google Chrome, Microsoft Edge, WhatsApp, और भी यहाँ पर आप मोर ऐप्स पर क्लिक करेंगे तो और भी आपको ऐप्स मिल जाएंगे। तो यहाँ से आपको google chrome पर क्लिक कर देना है, फिर आपको ओके वाले बटन पर दबा देना है। अब यहाँ से आपको अप्लाई पर क्लिक कर देना है, फिर आपको ओके वाले बटन पर दबा देना है। अब यहाँ पर आप देखिए आपका जितना भी Pdf file होगा सबका आइकन चेंज हो जाएगा और वो chrome browser वाला आइकन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा ये जो Pdf था इसके सामने chrome browser का आइकन आ चुका है। अब जैसे मैं इस पर डबल क्लिक करके ओपन करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डायरेक्ट chrome browser में ओपन होगा और इसको मुझे ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं करना पड़ रहा है क्योंकि हमने इसका पाथ चेंज कर दिया। इसको ओपन करने का जो सेटिंग है उसमें हमने chrome को डिफ़ॉल्ट कर दिया है। ओके, तो अब जब भी हम Pdf को ओपन करेंगे तो वो chrome browser में ही ओपन होगा। अगर आप इसको फिर से चेंज करना चाहते हैं, फायरफॉक्स में ओपन करना चाहते हैं या माइक्रोसॉफ्ट में ओपन करना चाहते हैं तो फिर से इसको सेलेक्ट कीजिए, माउस का राइट बटन दबाइए, प्रॉपर्टीज़ में आ जाइए और जनरल वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ से आपको चेंज पर क्लिक कर देना है और वो ऐप सेलेक्ट कर लेना है जिसमें आप अपने Pdf को ओपन करना चाहते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं फिर से एडोब एक्रोबैट कर देता हूँ। तो इस प्रकार से आप अपने हिसाब से चेंज कर लीजिएगा जो भी आपको करना है। अगर आपको chrome browser में करना है तो आप chrome browser में कर लीजिएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।